हेलो प्यारे बच्चों, Chemistry wale bhaiya आप सबों का हमारे आपके इस चैनल में हार्दिक स्वागत करते हैं। आज का टॉपिक है Bronsted-Lowry concept of acid and base. ये एसिड एंड बेसेस का सेकेंड वीडियो है बच्चों, और इसमें हम लोग ब्रॉन्स्टेड-लॉरे कंसेप्ट पढ़ेंगे। इससे पहले वाले वीडियो लेक्चर में हम लोग आर्हेनियस कंसेप्ट देखे थे, और आर्हेनियस कंसेप्ट में हम लोग ये सीखे थे कि एसिड कौन है जिसके पास हाइड्रोजन है और वाटर में डिजोल्व करने से जो H plus ion furnish करे या रिलीज करे बच्चों। और बेस कौन है जिसके पास OH यानी कि हाइड्रोक्सिल ग्रुप हो, OH ग्रुप हो, और जिसको वाटर में डिजोल्व करने से क्या करे, OH माइनस आयन यानी हाइड्रोक्सिल आयन रिलीज करे या फर्निश करे बच्चों। ठीक, ये देखे थे। आज का टॉपिक है Bronsted-Lowry concept of acid and base, यानी कि ब्रॉन्स्टेड एंड लॉरे। बच्चों ये ब्रॉन्स्टेड और लॉरे जो है ये दो, या लॉरी जो आप इसको प्रोनाउंस करो, ठीक है, ये दोनों केमिस्ट हैं, ठीक है। ये हम लोग का डेनिश केमिस्ट हैं, तो ये हम लोगों के इंग्लिश केमिस्ट हैं। इनके बारे में थोड़ा और आगे चल के बातें करेंगे, लेकिन उससे पहले हम बता दें कि इस थ्योरी को पढ़ने के लिए हम लोगों को एक वर्ड से परिचित होना चाहिए, वो है प्रोटॉन। बच्चों देखिए प्रोटॉन क्या है यहाँ पे, ये हम लोग को जानना है। आप हाइड्रोजन के बारे में जानते हो कि हाइड्रोजन में एक प्रोटॉन होता है बच्चों और एक इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक। प्रोटॉन हम लोग का न्यूक्लियस में होता है, इलेक्ट्रॉन हम लोग के इसके अराउंड रिवॉल्व करता है, ठीक। तो यदि हम लोग ये जो हाइड्रोजन है, ठीक है, यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन को निकाल दें तो क्या होगा, हम लोग का सिर्फ और सिर्फ एक प्रोटॉन बच जाएगा बच्चों, ठीक है। और हम लोग का H atom से यदि इलेक्ट्रॉन निकल जाए तो क्या बनेगा, H plus, यानी H plus को ही हम लोग प्रोटॉन बोलते हैं, क्योंकि H plus में एक्चुअली है क्या, प्रोटॉन ही तो है, उसके अलावा कुछ नहीं है, ठीक। तो H plus को हम लोग प्रोटॉन बोलेंगे, ठीक है, इस बात को ध्यान में रहे। अब इस थ्योरी के अकॉर्डिंग आप एसिड किसको बोलते हो? एसिड आप वैसे सारे स्पीसीज को बोलोगे बच्चों जो क्या करे, प्रोटॉन डोनेट करे, प्रोटॉन डोनर हो, ठीक है। अच्छा, बेस किसको बोलोगे, जो प्रोटॉन को एक्सेप्ट करे, यानी कि प्रोटॉन एक्सेप्टर हो, ठीक। अब हम लोग कुछ एग्जाम्पल्स लेके समझते हैं। जैसे हम लिए हैं एच सी एल लिए हैं और एच टू ओ लिए हैं, ठीक है। ये दोनों आपस में हम लोग इसमें डिजोल्व कर दिए हैं। करने से क्या होगा, हम लोग को H three O plus and C L minus बन रहा है। एक्चुअली इसमें हो क्या रहा है ये हम लोग को जानना है। देखिए एच सी एल जो है ये यहाँ से लेकर आप यहाँ पे देखिए सी एल माइनस में क्या हुआ है, हम लोग का एच सी एल जो है एक प्रोटॉन को डोनेट किया है, एक H plus को क्या किया है, हटा दिया है, खुद से डोनेट कर दिया है, ठीक है। किसको डोनेट किया है, तो वाटर को डोनेट किया है। खैर, यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक हम लोग का एक प्रोटॉन का डोनेशन हुआ है, यानी कि डोनेट किया है, एक प्रोटॉन डोनेट हुआ है, ठीक है। यानी कि हम लोग इसको क्या बोलेंगे, एसिड बोलेंगे according to Bronsted-Lowry concept of acid and bases, ठीक। अच्छा, यदि हम यहाँ से यहाँ तक देखें तो क्या हुआ है, ये एच टू ओ में यहाँ आने के बाद क्या हो गया, एक H बढ़ गया है, मतलब H plus इसमें बढ़ गया है, यानी कि ये यहाँ पे हम लोग का प्रोटॉन का क्या हुआ है, एक्सेप्ट हुआ है बच्चों, हुआ है कि नहीं। यहाँ पे देखिए एक प्रोटॉन का एक्सेप्टेंस हुआ है, एक्सेप्ट किया गया है, तो ये हम लोगों का क्या हो कहलाएगा, बेस कहलाएगा according to Bronsted-Lowry concept, ठीक है। इतनी सी बात क्लियर होने के बाद हम लोग कुछ एग्जाम्पल्स और यहाँ पे लेते हैं, ठीक है, थोड़ा सा और क्लियरिटी मिलेगा हम लोगों को। हम क्या करते हैं ना, अमोनिया ले लेते हैं बच्चों और एच टू ओ ले लेते हैं, ठीक, अमोनिया एंड एच टू ओ ले लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम ये वाला साइन बनाएंगे, देखिए ये जो एक फुल एरो का साइन है, ठीक है, अब अगर आप इक्विलिब्रियम पढ़े हो तो आपको पता होगा कि हम लोग का HCl क्या है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, यानी कि ये ऑलमोस्ट कंप्लीटली आयोनाइज करेगा, ठीक है। तो हम लोग ये मान के चलते हैं कि ये जो रिएक्शन होगा ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में होगा, बैकवर्ड डायरेक्शन में बहुत कम होगा, इसीलिए ये वाला एरो यूज करते हैं, ठीक। अच्छा, इसमें ये इक्विलिब्रियम का साइन हम लोग यूज करते हैं, इसका मतलब ये है कि हम लोग का रिएक्शन बैकवर्ड डायरेक्शन में भी होगा, ठीक। क्यों होगा, क्योंकि हम लोग का ये जो बेस है या ये जो एसिड है, ये हम लोग का ये इलेक्ट्रोलाइट आप कह लो क्या है, वीक इलेक्ट्रोलाइट है, यानी कि ये बहुत ही कम अमाउंट में हम लोग का डिसोसिएट करेगा, ठीक है, या आयोनाइज करेगा, ठीक। तो यहाँ पे हम लोग ये वाला साइन यूज करते हैं क्योंकि वीक इलेक्ट्रोलाइट है बच्चों, ठीक। अच्छा, अब आगे बात करते हैं हम लोग, यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे हम लोग को मिलने वाला है N H four plus and मिलने वाला है ओ एच माइनस, ठीक। अब यहाँ पे आप देखिए क्या हो रहा है, अगर आप यहाँ से यहाँ देखो तो यहाँ पे एक प्रोटॉन का एक्सेप्टेंस हो रहा है, एक्सेप्ट हो रहा है, हो रहा है ना। तो प्रोटॉन को एक्सेप्ट करने वाला को हम लोग क्या बोलते हैं, बेस बोलते हैं, बोलते हैं कि नहीं, ठीक। और यहाँ से यहाँ यदि आप देखो तो यहाँ, यहाँ पे क्या है, एच टू ओ है और यहाँ पे बच क्या गया, ओ एच माइनस, मतलब एक प्रोटॉन को डोनेट किया है। यहाँ पे क्या हुआ है, प्रोटॉन का डोनेशन हुआ है बच्चों, ठीक। तो इसके हिसाब से क्या हो जाएगा, ये हम लोगों का एसिड हो जाएगा। अब देखिए गौर करने वाला बात ये है कि ये कंडीशन में यानी HCl के प्रेजेंस में या HCl के साथ हम लोग का H2O base के जैसा बिहेव करता है, जबकि वही H2O हम लोगों का अमोनिया के साथ एसिड के जैसा बिहेव करता है। मतलब Bronsted-Lowry Concept जो है बच्चों, ये रिलेटिव कंसेप्ट है, ये कैसा है, रिलेटिव कंसेप्ट है। ये मतलब किसी भी चीज़ को 100% एसिड या बेस नहीं कहता है, ये किसी के रेस्पेक्ट में कौन एसिड हो सकता है या बेस हो सकता है, इसके बारे में बात करता है, ठीक है। मतलब यहाँ पे आप देखो ना, एच टू ओ यहाँ पे बेस के जैसा एग्जिस्ट कर रहा है, जबकि यहाँ पे हम लोग का एसिड के जैसा एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है। तो ये एक रिलेटिव कंसेप्ट है, ये बात आप याद रखोगे। ब्रॉन्स्टेड-लॉरी कंसेप्ट कैसा है, रिलेटिव कंसेप्ट है, रिलेटिविटी बताता है, मतलब कि इसके रिस्पेक्ट में ये एसिड है, इसके रिस्पेक्ट में ये बेस है, ठीक। I hope इतनी सी बात आपको समझ में आई होगी, ठीक है। अच्छा, यहीं पे आप एक बात को और गौर कर सकते हो, एच टू ओ देखिए दो अलग अलग जगह दो अलग अलग तरह से बिहेव कर रहा है, ठीक है, एक तो बेस और दूसरे जगह एसिड के जैसे। तो ऐसे सब्सटेंस को ही हम लोग एम्फोटेरिक स्पीसीज या एम्फोटेरिक सब्सटेंस बोलते हैं, जो कि आगे का टॉपिक है बच्चों हम लोगों का, हम लोग सीखेंगे वहाँ पे, ठीक। अच्छा, अब हम लोग बात कर लेते हैं एक और एग्जाम्पल के बारे में, ठीक, एक छोटा सा एग्जाम्पल के बारे में बात कर लेते हैं हम लोग। आ, जैसे हम लोग यहाँ पे ले लेते हैं, दिख रहा है आप लोगों को, एच सी एल ले लेते हैं और क्या ले लेते हैं, अमोनिया ले लेते हैं, एन एच थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, ठीक है, फुल एरो यूज करेंगे, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, ठीक। यहाँ पे देखिए ये हम लोगों का बनेगा N H four plus and C L minus. यहाँ पे क्या हुआ है देखिए ना, यहाँ से लेके यहाँ तक अगर आप देखोगे तो यहाँ पे हम लोग का एक प्रोटॉन का डोनेशन हुआ है बच्चों। क्या हुआ है, डोनेशन, सिर्फ हम डोनेट लिख रहे हैं, यानी कि ये हम लोगों का कैसा है, एसिड है, ठीक है। उसी तरह से आप अगर यहाँ पे देखोगे, यहाँ से यहाँ क्या हुआ है, एक प्रोटॉन का यहाँ पे बच्चों एक्सेप्टेंस हुआ है, एक्सेप्ट किया है तभी तो एन एच थ्री से एन एच फोर प्लस बन गया, यानी कि ये हम लोगों का कैसा है, बेस है। अब तो आप लोगों को ये चीज़ें क्लियर हुई होगी, ठीक है, कि ब्रॉन्स्टेड-लॉरी कंसेप्ट के अनुसार एसिड कौन, बेस कौन। आप ये सारे एग्जाम्पल्स यूज कर सकते हैं इस थ्योरी को समझाने के लिए, ठीक है, सारे एग्जाम्पल्स, ठीक। अच्छा, अब आपको हम ये बताना चाहते हैं कि ब्रॉन्स्टेड-लॉरी कंसेप्ट के अकॉर्डिंग भाई कौन कौन एसिड होगा, कौन कौन बेस होगा, ठीक है। देखिए जो भी प्रोटॉन को डोनेट करे, ठीक है, एसिड आप किसको कहोगे, जो भी प्रोटॉन को डोनेट करे, जैसे H C L, H two S O four, H N O three और आप एच थ्री ओ प्लस भी बच्चों, ये भी तो प्रोटॉन डोनेट कर सकता है, कर सकता है कि नहीं, तो ये भी हम लोग का उसी तरह से एन एच फोर प्लस भी, ये सारे हम लोग का कैसा है, एसिड है। किन के अनुसार, ब्रॉन्स्टेड-लॉरी कंसेप्ट के अनुसार, ठीक है। अच्छा, अब हम लोग बात करते हैं भाई बेस कौन होगा। बेस मतलब क्या, जो प्रोटॉन को एक्सेप्ट करे, H plus को एक्सेप्ट करे। अब आप बताओ एक्सेप्ट कौन करेगा, जो खुद नेगेटिव होगा, जैसे सी एल माइनस, ये हम लोग का H plus को एक्सेप्ट कर लेगा, एच सी एल बना लेगा, ठीक है। अच्छा, उसी तरह से हम लोग एच टू माइनस ले सकते हैं, हम लोग H S O four minus ले सकते हैं, हम लोग S O four two minus ले सकते हैं, हम लोग एन ओ थ्री माइनस ले सकते हैं। ये सारे एच प्लस को एक्सेप्ट करेंगे बच्चों, सारे के सारे एच प्लस को एक्सेप्ट करेंगे। इस तरह से ढेर सारे एग्जाम्पल आप लिख सकते हो, ठीक है। इस तरह से आप ढेर सारे एग्जाम्पल्स लिख सकते हो जो प्रोटॉन को क्या करे, एक्सेप्ट करे। अच्छा, न्यूट्रल भी हो सकते हैं, ये तो नेगेटिवली चार्ज हुए ना, न्यूट्रल भी हो सकते हैं। जैसे हम लोग किसके बारे में बात करें बच्चों, हम लोग बेस के बारे में, ठीक है, एसिड के बारे में ये था। तो हम लोग का जैसे एन एच थ्री, ठीक है, ये लोन पेयर है, यहाँ क्या करेगा, एक एच प्लस को ये एक्सेप्ट कर लेगा, ठीक है। तो ये हो सकता है हम लोगों का, हम लोग का एल्कोहल हो सकता है बच्चों, ठीक है, एल्कोहल भी प्रोटॉन को एक्सेप्ट करता है। हम लोग का वाटर हो सकता है, ठीक है, ये हम लोग का प्रोटॉन को एक्सेप्ट करेगा। तो ऐसे हम लोग के ये हो गए, कैसे बेस हो गए, ब्रॉन्स्टेड लॉरे कंसेप्ट के अकॉर्डिंग वाले बेस हो गए। और ये कैसे एसिड हो गए, ब्रॉन्स्टेड लॉरे हाँ कंसेप्ट के अकॉर्डिंग ये एसिड हो गए, ठीक है। अच्छा, अभी हम लोग बात करेंगे कि अरेनियस कंसेप्ट और ब्रॉन्स्टेड लॉरे कंसेप्ट दोनों में मतलब क्या फ़र्क है या क्या एडवांटेज है ब्रॉन्स्टेड लॉरे कंसेप्ट का ओवर अरेनियस कंसेप्ट, ठीक। लेकिन उससे पहले हम लोग क्या करते हैं, ब्रॉन्स्टेड लॉरे कंसेप्ट को आखिर आपको एग्जाम में लिखना भी तो है, तो आपके लिए ये रहा नोट्स, ठीक। क्या आप क्या करोगे, थोड़ा नोट्स भी पढ़ के हम लोग बात कर लेते हैं, ठीक है। ब्रॉन्स्टेड क्या है, a Danish chemist and Lowry an English chemist propose this concept simultaneously and independently, independently in 1923, ठीक है। अच्छा, according to them an acid is a substance, इनके अनुसार एसिड क्या है, acid is a substance, molecule और आयन, कुछ भी हो सकता है, मॉलिक्यूल भी आयन भी, ठीक है, which has a tendency to donate proton and base is a substance that is molecules और ions which has tendency to accept proton. Thus an acid is a proton donor species and a base is a proton acceptor species, ठीक है। तो ये बातें तो आपको एग्जाम में लिखनी होगी, ठीक है। अच्छा, और उसके बाद आप क्या करोगे, उसके बाद आप कुछ एग्जाम्पल्स दोगे उनके बारे में, ठीक है। तो ये रहा एग्जाम्पल्स, आप ये दे दोगे, ठीक। अच्छा, here HCl is an acid as it donate proton and H2O is a base as it accept proton, थोड़ा सा लिख दिए इसके बारे में। अब उसके साथ साथ आप ये एग्जाम्पल दे सकते हो, थोड़ा सा आप जो आंसर है ना उसको थोड़ा आपको बड़ा बनाना है, ठीक है। बस एक लाइन में अगर आप लिख दोगे कि एसिड कौन है जो प्रोटॉन डोनेट करे और बेस जो है हाँ, कौन है जो हम लोग का प्रोटॉन एक्सेप्ट करे, तो फिर ये तो मार्क्स नहीं मिलेगा ना आपको। ये तो समझने के लिए है कि भाई एग्जैक्ट ये बातें हैं, लेकिन लिखना भी तो है, ठीक है। तो आप ये क्या करोगे, इस तरह के जितने भी आप एग्जाम्पल्स दे सकते हो आप दे देना, ठीक। अच्छा, अब हम लोग बात कर लेते हैं acid and base as conjugate pairs, ठीक। मतलब हम लोग समझेंगे, हाँ ये जो लिखा हुआ है ये हम बाद में पढ़ेंगे बच्चों, ठीक है, नोट्स को बाद में। उससे पहले हम समझा दें कि एग्जैक्ट क्या है ये, ठीक है। क्या है टॉपिक हम लोग का, एक बार आप देख लो topic, acid and base as conjugate pairs, ठीक। कॉन्जुगेट पेयर्स मतलब समझा देते हैं आप लोग को। देखिए हम क्या करते हैं, एक एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है, हमेशा की तरह H C L H two O, ये हम लोगों का क्या होगा रिएक्शन में, हम लोगों का यहाँ पे H three O plus and C L minus बनेगा, ठीक। अच्छा, यहाँ पे यहाँ पे आप देखो, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक देखो आप, ये रहा क्या हो रहा है, ये हम लोगों का एक प्रोटॉन को डोनेट कर रहा है बच्चों, ठीक है, प्रोटॉन को क्या कर रहा है, डोनेट कर रहा है। तो ये हम लोगों का कैसा हो गया, एसिड हो गया एच सी एल, ठीक है। अच्छा, आप इसको इस तरह से देखो तो सी एल माइनस, इधर राइट साइड से देखो तो सी एल माइनस क्या किया है, एक एच प्लस को एक्सेप्ट किया है, तब तो एच सी एल बना है, है कि नहीं। मतलब जब हम लोग इधर से देख रहे हैं तो लग रहा है कि एच सी एल क्या कर रहा है, एच प्लस को डोनेट कर रहा है, एसिड के जैसा बिहेव कर रहा है। लेकिन अगर हम लोग इधर से देखें तो हमको लग रहा है कि जो सी एल माइनस है ना, ये क्या कर रहा है, एक एच प्लस को एक्सेप्ट कर रहा है और एच सी एल में कन्वर्ट हो जा रहा है, यानी कि ये हम लोगों को बेस के जैसा बिहेव कर रहा है, कर रहा है कि नहीं, ठीक है। तो ये रहा एसिड और ये क्या है, बेस। बच्चों इसको बोला जाता है कॉन्जुगेट बेस। क्या बोला जाता है, कॉन्जुगेट। कोई भी एसिड का एक बेस होता है बच्चों, जिसको क्या बोला जाता है, कॉन्जुगेट बेस बोला जाता है। उसी तरह से यदि आप यहाँ पे देखो, ठीक है, तो यहाँ पे क्या लग रहा है कि एच टू ओ जो है हम लोगों का एच प्लस को एक्सेप्ट कर रहा है, यानी कि ये हम लोगों का कैसा है, बेस है। लेकिन अगर हम लोग इधर से देखें तो लग रहा है कि एच थ्री ओ प्लस जो है हम लोगों का क्या किया है, एक एच प्लस यानी कि प्रोटॉन को डोनेट किया है और एच टू ओ में कन्वर्ट हुआ है। तो अगर इधर से देखते हैं तो हम लोग को लग रहा है कि ये कैसा है, एसिड है, ठीक है। अब इसको एसिड तो नहीं बच्चों, कॉन्जुगेट एसिड बोला जाएगा। ये एच टू ओ का कॉन्जुगेट एसिड है बच्चों, ठीक है। अच्छा, जरूरी नहीं कि आप इसको कॉन्जुगेट एसिड बोल रहे हो तो हमेशा आपको इसको कॉन्जुगेट एसिड ही बोलना है। अगर आप इसको एसिड बोलते ना तो इसको आप कॉन्जुगेट बेस बोल रहे होते, ठीक है। मतलब इसके अपोजिट भी आप कर सकते हो, ठीक है। जैसे इसको अगर आप बेस बोलते तो इसको आप कॉन्जुगेट एसिड बोल देते, अगर ये एसिड बोल रहे हैं तो ये कॉन्जुगेट बेस।
I hope थोड़ा थोड़ा समझ में आया होगा। अभी कुछ एग्जाम्पल्स और करते हैं हम लोग, ठीक। मतलब हर बेस का कॉन्जुगेट एसिड होता है, हर बेस का कॉन्जुगेट एसिड होता है और हर एसिड का कॉन्जुगेट बेस होता है। एक्चुअली बेस होता है जिसको हम लोग कॉन्जुगेट बेस बोलते हैं, ठीक है। इसके कोरस्पॉन्डिंग में ये बेस है तो इसको हम लोग कॉन्जुगेट बेस बोलते हैं, ठीक। अच्छा, कुछ एग्जाम्पल्स और रखते हैं, ये टॉपिक भी आप लोगों को समझ में आ जाएगा। ये टॉपिक आपको इसी के अंतर्गत लिखना है, ठीक है, Bronsted-Lowry Concept के अकॉर्डिंग ही लिखना है या उसी के अंदर लिखना है, तभी आपको जो मार्क्स होंगे वो आपको फुल मिलेंगे। जैसे हम एक ये ले लें, ठीक है, इसमें आपको अच्छा यहाँ पे हम लोग का ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट था, ठीक है, तो ये ऑलमोस्ट कम्प्लीटली आयोनाइज करेगा। इसका मतलब है कि ये रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में ही जाएगा, ठीक है ना। बहुत कम ही चांसेज है कि वन परसेंट चांसेज है कि ये बैकवर्ड डायरेक्शन में जाए। तो जब हम बोल रहे हैं कि इसको राइट साइड से देखिए तो आप ये मान के चलिए कि क्या है ये हम लोगों का कि कुछ अमाउंट तो बैकवर्ड डायरेक्शन में जाएगा, तो उसके अकॉर्डिंग ये conjugate acid and conjugate base होगा। यहाँ पे आप लोग इसको क्लियरिटी के साथ समझ सकते हैं। देखिए यहाँ पे वीक वाला लिए, ठीक, यहाँ पे क्या लिए हम लोग, वीक वाला लिए हैं। यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे हम लोग का C H three C O O negative and हम लोग का क्या मिलने वाला है, H three sorry H three O plus मिलने वाला है, ठीक है। अच्छा यहाँ पे देखिए, यदि आप यहाँ से यहाँ पे देख रहे हो तो आपको क्या दिख रहा है कि ये जो चीज़ है एसिटिक एसिड, ये क्या किया है हम लोगों का H plus यानी कि प्रोटॉन को डोनेट किया है, तभी तो ये बना, ठीक ना। तो यहाँ पे ये हम लोगों का कैसा है, ये एसिड है। लेकिन यहाँ पे अगर इसी को आप इधर से देखते हो, ये तो बैकवर्ड डायरेक्शन में भी जाएगा रिएक्शन, वीक इलेक्ट्रोलाइट है, ठीक है। तो हो सकता है कि ये क्या करे, H plus को एक्सेप्ट करे और हम लोग का ये बना ले, है कि नहीं। तो यहाँ पे लग रहा है कि ये H plus यानी कि प्रोटॉन को एक्सेप्ट करेगा, और प्रोटॉन को एक्सेप्ट करने वाला को क्या बोला जाता है बच्चों, बेस बोला जाता है अकॉर्डिंग टू Bronsted-Lowry Concept. अब इसको बेस तो नहीं बोलेंगे हम लोग, कॉन्जुगेट बेस बोलेंगे, ठीक है। ये एसिटिक एसिड का क्या है, कॉन्जुगेट बेस है बच्चों, ठीक है। अच्छा अगर यहाँ से आप यहाँ देखो, यहाँ से यहाँ देखो तो क्या हो रहा है, ये क्या कर रहा है, एक H plus को एक्सेप्ट करके ये बन रहा है, यानी कि ये हम लोगों का कैसा है, बेस है। लेकिन अगर इसी चीज़ को हम लोग इधर से देखें बच्चों तो आपको क्या दिखाई दे रहा है कि ये जो है hydronium ion H three O plus, ये हम लोगों का एक प्रोटॉन को डोनेट करके ये चीज़ बना रहा है, मतलब ये हम लोग को कैसा लग रहा है कि ये एसिड है। अब एसिड तो नहीं बोलेंगे इसको, कॉन्जुगेट एसिड बोलेंगे, ठीक। I hope आप थोड़ा थोड़ा कुछ कुछ समझ में आ रहा होगा यहाँ से चीज़ें कि कॉन्जुगेट बेस, हम लोग का conjugate pair of acid and base क्या होता है, या acid and base as a conjugate pair क्या होता है, ठीक है। ये कॉन्जुगेट पेयर है, ठीक। अच्छा एक और एग्जांपल लेते हैं बच्चों, थोड़ा सा और, थोड़ा और टाइम देते हैं इस टॉपिक में ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे। चलिए ये रहा एन एच थ्री प्लस हम यहाँ पे ले लिए एच टू ओ, ठीक। यहाँ पे देखिए क्या होगा, ठीक है, यहाँ पे क्या होगा हम लोगों का, ये रहा N H four plus and O H minus. अभी यहाँ से यहाँ अगर आप देखते हो तो आपको लग रहा है क्या है कि एक प्रोटॉन को एक्सेप्ट किया है ये, यानी कि ये हम लोग का कैसा है, बेस है। लेकिन इसी चीज़ को अगर आप राइट साइड से देखते हो तो क्या लगता है कि एन एच फोर प्लस हम लोग का एक प्रोटॉन को लूज किया है, डोनेट किया है, तब एन एच थ्री बना है, यानी कि ये हम लोग का कैसा लग रहा है, ये एसिड के जैसा लग रहा है, ठीक है। अब एसिड तो नहीं, इसको क्या बोलेंगे, कॉन्जुगेट एसिड, ठीक है। अब यहाँ पे आते हैं, यहाँ से यहाँ देखते हैं ये क्या किया है, एक प्रोटॉन को डोनेट किया है। अब डोनेट करने के बाद ही तो एच माइनस बना है, हम्म, तो इसको हम लोग क्या समझे, एसिड, ठीक है। अच्छा, अगर इधर से हम लोग देखते हैं तो ओ एच माइनस एक्चुअली एगो एच प्लस यानी एक प्रोटॉन को लेके एच टू ओ में कन्वर्ट हुआ है, मतलब ये कैसा है, बेस है। अब इसको बेस तो नहीं बच्चों, कॉन्जुगेट बेस बोलेंगे, ठीक है ना। सी लिख रहे हैं, वहाँ पे क्या लिखना है आपको, कॉन्जुगेट बेस लिखना है। तो I hope आपको कॉन्जुगेट पेयर समझ में आया होगा एसिड एंड बेस का, ठीक। अच्छा, नेक्स्ट अब हम लोग बात करते हैं, नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं यहाँ पे, यहाँ पे आके एडवांटेज ऑफ ब्रॉन्स्टेड लॉरी। अच्छा, उससे पहले हम लोग बात किए थे कि इसको थोड़ा सा लैंग्वेज में हम लोग देखेंगे, ठीक, नहीं छोड़ते हैं कुछ भी, ठीक है। इसको लैंग्वेज में देख लेते हैं। हम क्या बोले हैं कि acid and base as conjugate pairs के लिए it may be noted that an acid after losing a proton, एक acid after losing a proton changes to base. कोई भी एसिड जब एक प्रोटॉन को हाँ लूज करता है तो कैसे, किस चीज़ में चेंज हो जाता है, बेस में चेंज हो जाता है। And a base after accepting a proton becomes an acid. एक बेस क्या हो जाता है, प्रोटॉन को एक्सेप्ट करने के बाद एसिड बन जाता है, ठीक है। Thus for every acid there is a, thus क्या बोल रहे हैं, for every acid there is a what, corresponding base known as its conjugate base. Similarly, for every base there is a corresponding acid. Thus, acid and base always exist as conjugate pair. For example में ये सब आ गया बच्चों, ठीक है, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग। अब अब हम लोग आते हैं यहाँ पे advantage of Bronsted Lowry concept over Arrhenius concept, ठीक है। चलिए देखते हैं इसमें क्या, सॉरी, क्या एडवांटेज है बच्चों, ठीक है, क्या एडवांटेज है। तो हमको एडवांटेज जो दिख रहा है, सबसे पहला जो दिख रहा है बच्चों यहाँ पे पढ़ के देख लेते हैं, ठीक है। Bronsted Lowry concept is not limited to molecules.
हम लोग का जो अरेनियस कंसेप्ट था ना बच्चों, वो सिर्फ मोलिक्यूल को डिफाइन कर पा रहा था, आयंस वगैरह को एसिड या बेस बोल ही नहीं पा रहा था, ठीक है, क्योंकि वो बोल रहा था कि जिसके पास एच हो, आ, वाटर में डिजोल्व करें तो एच प्लस आयन दे, और किसके पास ओ एच हो, ठीक है, इस तरह की बातें वहाँ पे हो रही थी, ठीक है। यहाँ पे ब्रॉन्स्टेड-लॉरी कंसेप्ट में हम लोग ये सीखे कि भाई आयंस रहे या किसी भी तरह का स्पीसीज रहे, सिर्फ उसको क्या करना है, एक प्रोटॉन डोनेट करना है या एक प्रोटॉन एक्सेप्ट करना है, बस वो, वो हम लोग का एसिड या बेस के कैटेगरी में आ जाएगा, ठीक है। तो वही बात को हम लोग यहाँ पे लिखे हैं, Bronsted Lowry concept is not limited to molecules, even ions can act as acid and bases, whereas in Arrhenius concept only those substances act as acid and base which contains hydrogen and hydroxyl group, ठीक है ना। तो ये हम लोग का बेनिफिट हो गया यहाँ पे, ठीक है, यानी कि हम लोग ढेर सारे एसिड एंड बेस को हम लोग क्लासीफाई कर पाएँ, उनकी स्टडी कर पाएँ एज एसिड एंड बेस, ठीक। नेक्स्ट जो है Bronsted Lowry concept can explain the basic character of substance like N H three, ठीक है, which can not be done according to Arrhenius concept. Arrhenius concept के अकॉर्डिंग एन एच थ्री और इनके जैसे और भी ढेर सारे न्यूट्रल मॉलिक्यूल्स, ठीक है, जिनके पास ओ एच नहीं है फिर भी ये बेस हैं, और इसको हम लोग कैसे समझ पाएँ, ब्रॉन्स्टेड-लॉरी कंसेप्ट के अकॉर्डिंग एक्सप्लेन कर पाएँ, ठीक है। अरेनियस कंसेप्ट के अनुसार तो ये बेस है ही नहीं, लेकिन एक्चुअली ये बेसिक नेचर का होता है बच्चों, जिसको हम लोग किसके थ्रू एक्सप्लेन कर पाएँ, ब्रॉन्स्टेड-लॉरी कंसेप्ट के थ्रू कर पाएँ, ठीक है। तो ये हम लोग का बेनिफिट हो गया ब्रॉन्स्टेड-लॉरी कंसेप्ट का ओवर अरेनियस कंसेप्ट, ठीक। अच्छा, एक और बेनिफिट आपको बताते हैं, ठीक है। यहाँ पे बात ये होगा सॉल्वेंट का बच्चों। अरेनियस कंसेप्ट जो था ना, वो सिर्फ वाटर एज ए सॉल्वेंट वहाँ पे हम लोग लेते थे, उसके अलावा दूसरा चीज़ ले ही नहीं सकते थे अरेनियस कंसेप्ट में। लेकिन यहाँ पे हम लोग कोई भी बेस ले सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता है। According to Bronsted-Lowry concept, substances can act as acid and base even in the absence of water. मतलब कि वाटर ना भी होना तब भी हम लोग का सब्सटेंस क्या करेगा, एसिड एंड बेस के जैसा एक्ट करेगा। But the same is not possible in Arrhenius concept. I hope ये पॉइंट आपको समझ में आया होगा, ठीक है। अरेनियस कंसेप्ट क्या है, लिमिट है, उसका लिमिटेड है, वो सिर्फ वो वाटर के बारे में बात करता है, वाटर सॉल्वेंट होना चाहिए कहता है। और ब्रॉन्स्टेड-लॉरी कंसेप्ट क्या कहता है, भाई कोई भी सॉल्वेंट हो कोई टेंशन नहीं है, बस हम जो बोल रहे हैं वो फुलफिल होना चाहिए, ठीक। अच्छा जी, अब हम लोग आगे चलते हैं इसके लिमिटेशंस पे बच्चों, ठीक है, क्योंकि ये पूरा का पूरा एक बड़ा सा क्वेश्चन रहेगा जिसमें आपको दो तीन पार्ट में करके क्वेश्चन रहेगा, जिसमें लिमिटेशन भी आपसे पूछा जाएगा। Limitation of the Bronsted Lowry concept, तो क्या लिमिटेशन है, देखिए ये बहुत ही अच्छा है, अरेनियस कंसेप्ट से ये कई गुना अच्छा है बच्चों ब्रॉन्स्टेड-लॉरी कंसेप्ट, लेकिन इसका भी कुछ लिमिटेशंस है, ये भी कुछ कुछ चीज़ों को नहीं एक्सप्लेन कर पाया और क्या, ठीक है।
ये तो Chemistry है बच्चों, इसमें ऐसा ही तो होता है कि सामने वाला कोई आया पहले, वो कुछ किया, फिर उसको सुधार के कोई और अच्छा किया, फिर उसको सुधार के कोई और अच्छा किया, इस तरह से चीज़ें चलती है। ठीक, पहला जो पॉइंट है, it fails to explain the acidic character of substances like anhydrous aluminium chloride, B F three यानी boron fluoride, B C L three etcetera. ठीक है, अभी यहाँ पे आप देखिए A L C L three, B F three, B C L three, ये सब जो कंपाउंड्स हैं, ये सब जो सब्सटेंस हैं, ये एसिडिक नेचर के होते हैं, लेकिन इनका एसिडिक नेचर को ये थ्योरी तो नहीं एक्सप्लेन कर पाया। ब्रॉन्स्टेड लॉरी थ्योरी के अनुसार ये कर पाया क्या? कहीं पे हम लोग का यहाँ पे प्रोटॉन को एक्सेप्ट या डोनेट करने जैसा दिख रहा है क्या बच्चों? नहीं दिख रहा है ना। ठीक, तो ये फेल हो गया वो। अच्छा, एक चीज़ और इसमें हम लोग ऐड करेंगे, It fails to explain the reaction between an acidic oxide and basic oxide where no proton can be exchanged. यानी कि ब्रॉन्स्टेड-लॉरी कंसेप्ट में ये बोला जा रहा है कि हम लोग का क्या होता है, acidic oxide and basic oxide का जो आ, के बीच जो रिएक्शन होता है उसमें प्रोटॉन का एक्सचेंज होता है। ये ब्रॉन्स्टेड-लॉरी कंसेप्ट का बातें हैं कि भाई प्रोटॉन का एक्सचेंज होता है, चाहे तो प्रोटॉन एक्सेप्ट होता है या प्रोटॉन डोनेट होता है। लेकिन यहाँ पे आप देख लो, यहाँ पे रिएक्शन हो भी रहा है और यहाँ पे किसी तरह का प्रोटॉन का डोनेशन या एक्सेप्टेंस नहीं हो रहा है। एस ओ थ्री कैल्शियम ऑक्साइड के साथ रिएक्ट करके कैल्शियम सल्फेट बना रहा है बच्चों। तो ये भी एक हम लोग का क्या है, लिमिटेशंस है। खैर मेन लिमिटेशंस ये है बच्चों, और इसी लिमिटेशंस को ठीक करने के लिए हम लोग क्या पढ़ेंगे, लुईस कंसेप्ट पढ़ेंगे। ठीक, तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग हाँ लुईस कंसेप्ट पढ़ेंगे, एम्फोटेरिक के बारे में पढ़ेंगे, एम्फोटेरिक स्पीसीज के बारे में। ठीक, आई होप आपको समझ में आया होगा। Thank you.